हलो एवरीवन, I hope you're doing well सो कुप राउंड सेकेंड का रिजल्ट आ चुका है और जो स्टुडेंड को पिछले राउंड में अच्छा कॉलेज नहीं मिला था उन्हें इस बार बेटर IIT and बेटर ब्रांच के साथ अलोट हुआ है and second thing कुछ स्टुडेंड ने और मुझे contact किया कि सर मुझे पिछले राउंड में कुछ नहीं मिला था तो इस बार एक या दो आफर उनको भी आया है तो जैसा मैंने previous वीडियो में कहा था ठीक वैसे ही कुछ reflect कर रहा है इस बार कोप राउंड सेकेंड में तो मैं आपको मेरे एक दो फ्रेंड ने स्क्रीन सॉर्ट शेयर किया मैं तो पहले कोप राउंड में क्या मिला था और कोप राउंड सेकेंड में कितना इंप्रूब्मेंट हुआ है ठीक है तो चलिए सबसे पहले देखते हैं तो आपको यहां पर दिख रहा है कि यह राउंड वन का रिजल्ड था तो उसे आयाटी बेच्चू में डिजाइन मिला था गुहांटी में फ्लूर्ड मिला था हैदराबाद में धर्मन मिला था एंड कानपूर में धर्मन मिला था तो उसने कानपूर को retain and wait किया था इस round में जो उसको option आया है IIT कानपूर से ही machine design मिल गया है IIT हैदराबाद में भी machine design मिला है IIT गुहांटी में भी machine design मिला है ठीक है सो आप ये देख सकते हो कि जो previous round में thermal था अब सारे IIT में जहां जहां से offer उसे सब में machine design offer हो गया है बस IIT खड़पूर को छोड़ के ठीक है सो वो किस offer को accept, leverage या retain करने वाला है So one more friend had shared its screenshot of the cop round second तो आपको यहां पर देख रहा कि round one में उसे शरीफ IIT धनबाद में mechanical engineering मिला था और उसने retain and wait किया था और round second में से four offers है Can you imagine I expect कि आपको भी ऐसे अगर पहले round में offer नहीं थे तो आपको मिले होंगे तो जीन strength को पहले round में offer नहीं थे और second round में offer मिले है Please comment करके बताएए कि आपका क्या score था और आपको कौन सा IT में कौन सा specialization मिला है ठीक है and अगर आपको यह नहीं पता है कि accept, freeze करना है retain and wait करना है reject all above and wait तो इसके regarding मैं अपने in the screen में एक video लगा रहा हूँ proper उसमें guidance है कि आपको कैसे अपना choice बनाना है क्या करना है ठीक है So thank you so much